रहीम का धोहा कदली सीप भुजंग मुख स्वाती एक गुन तीन जैसी संगती बैठिये तैसोई फल दीन स्वाती एक अर्थात स्वाती नच्छत्र में बादलों से गिरने वाली एक बुन्द गुन तीन तीन गुन जब वा बुन्द केले के पत्ते पर गिरती है तो कपोर बन जाती है सीप के मुँ में जा गिरती है तो मोती बन जाती है भुजंग मुख साप के मुँ में गिरती है तो जहर बन जाती है कदली सीप भुजंग मुख स्वाती एक गून तीन तीन गून जैसी संगती बैठी है जैसी संगत में बैठेंगे तैसो ही फल दीन वैसा ही परिनाम आएगा वैसा ही फल मिलेगा जैसे स्वाती का एक गून का संगत कदली के संग होता है कीले के संग होता है सीप के संग होता है बुजंग मुख के संग होता है तो ये की गून है अलग अलग संग होने पर अलग अलग गून पर कट होते हैं वैसे ही जैसी संगती होगा वेसा इपन मिलेगा